बहकती दुनिया में ऐसे संभलें अपने पर नियंत्रण रखने के साथ कई ऐसे तरीके भी अपनाए जा सकते हैं, जिनसे जीवन में बदलाव लाया जा सकता है। यहाँ आज बात करते हैं ऐसे ही कुछ बेहतरीन तरीकों की। रवि वेंकटेशन आजकल हमारे जीवन पर तमाम चीज़ों का असर पड़ रहा है। कोविड भले ही देश में करीब करीब खत्म हो गया हो, लेकिन इसका असर अब भी दिख रहा है, खासतौर से बढ़ती महंगाई के रूप में। यूक्रेन जंग अब भी जारी है। ये तो पता नहीं कि यह युद्ध कैसे खत्म होगा, लेकिन एक बात तय है कि इसके चलते दुनिया में खेमेबाजी और बढ़ जाएगी। ग्लोबलाइजेशन की गाड़ी उल्टी दिशा में घूम जाएगी और खाने पीने की चीज़ों से लेकर तमाम चीज़ों के दाम बढ़ जाएंगे। कई देशों में निरंकुश और तानाशाह नेताओं की खेप उभरी है। इस कारण लोगों के अधिकारों पर आंच आ रही है। असमानता तेजी से बढ़ रही है। अच्छा काम न मिलने से निराशा बढ़ रही है। कामकाजी उम्र वाले लगभग आधे से ज़्यादा भारतीयों ने तो जॉब तलाशना ही बंद कर दिया है। इस बीच पिछले साल भारत के अरबपतियों की दौलत तैंतीस फीसदी बढ़ गई। उधर कुछ जगहों पर सांप्रदायिक तनाव ने सिर उठाया है। इससे हमारे सामाजिक ताने बाने के लिए खतरा बढ़ गया है। दुनिया में तापमान भी तेजी से बढ़ रहा है। ऐसी मुश्किलों की लिस्ट बहुत लंबी है। इसके चलते हमें से कई लोग दिमागी तौर पर परेशान हो गए हैं। कईयों में बेचैनी बढ़ी है तो कई दूसरे लोग निराशा में घिर गए हैं। सवाल ये है कि ऐसे हालात में खुद को शांत कैसे रखा जाए और पॉजिटिव कैसे रहा जाए। यहाँ मैं उन पांच चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ जिनसे खुद मुझे काफ़ी मदद मिली। एक, जो हाथ में है उन चीज़ों पर ध्यान दें। अपनी best seller seven habits of highly effective people में स्टीफन कोवी सलाह देते हैं कि हमें उन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए जिन्हें हम कंट्रोल कर सकते हों और जिन पर अपना असर डाल सकते हों। उनका कहना है कि ऐसी कई चीज़ें हो सकती हैं जिनका हमसे सरोकार हो, लेकिन अगर हमारा उन पर कोई कंट्रोल न हो तो हमें उनके बारे में अपना समय और ऊर्जा नहीं लगानी चाहिए। उनके कहने का मतलब ये भी है कि हमें खासतौर से खुद पर फोकस करना चाहिए क्योंकि अपने आप को तो हम बेहतर ढंग से कंट्रोल कर ही सकते हैं। इस बात में मैं गांधी जी की एक सलाह भी जोड़ना चाहता हूँ। उनका कहना था कि दुनिया में जो बदलाव आप देखना उनका कहना था कि दुनिया में जो बदलाव आप देखना चाहते हो वो बदलाव पहले खुद में लाएं, आप उसका जरिया बन जाएं। कोवी और गांधी जी की सलाह को मिलाकर देखने का हासिल यह है कि यूक्रेन के बारे में बहुत बेचैन नहीं होना चाहिए या इसमें सिर नहीं खपाना चाहिए कि भारत को रूस से तेल खरीदना चाहिए या नहीं, लेकिन ये चिंता जरूर करनी चाहिए कि मेरी जीवनशैली से धरती और पर्यावरण को कोई नुकसान तो नहीं हो रहा। मैं उन लोगों रूप बन जाते हैं। दरअसल करीबी लोगों की भावनाओं, उनके विश्वासों और उनके बर्ताव का बड़ा असर पड़ता है। लिहाजा इस बात का ख्याल रखें कि जिन लोगों के साथ आपका ज़्यादा उठना बैठना हो वे पॉजिटिव नज़रिए वाले हों, नर्मदिल हों और सोच समझकर बातें करने वाले हों। उन लोगों से दूर रहने की कोशिश करें जिनकी सोच नेगेटिव हो और जो जहरीली बातें करते हों। तीन, सोशल मीडिया को लेकर सावधान रहें। मीडिया के जरिए पूरी तटस्थता से खबरें और संतुलित नजरिया पेश किया जाना चाहिए, लेकिन हमारे मीडिया का एक बड़ा हिस्सा गलत बातें और नफरत फैलाता है। मैं एरिक शमिट की इस राय से सहमति रखता हूं कि ट्विटर और फेसबुक जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बेवकूफ़ों के लिए एम्पलीफायर हैं। जो मीडिया फ्री में आपको कंटेंट दे रहा हो उससे सावधान रहें क्योंकि उसके लिए प्रोडक्ट आप ही हैं। करीब दो साल पहले मैंने तय किया था कि टीवी नहीं देखूंगा और सोशल मीडिया से हट जाऊंगा। अब जिस न्यूज और जानकारी की ज़रूरत होती है वह मुझे अखबारों और पत्रिकाओं से मिल जाती है। इनके लिए मैं पैसा देता हूं और ये काफ़ी हद तक ऑब्जेक्टिव भी हैं। चार, ध्यान करें और विचारों से अलग हों। आजकल हमारे आसपास अनिश्चितता का माहौल है। तमाम घटनाएं बिजली की रफ्तार से घट रही हैं।
ऐसे में चुनौतियों से निपटने का तरीका यही है कि खुद को संयमित रखा जाए और इसका आधार अपने भीतर तलाशा जाए। दार्शनिक एकार्ट टोल का कहना है कि हम में से अधिकतर लोगों के लिए खुशी की राह में सबसे बड़ी बाधा यह है कि हमारा दिमाग लगातार तमाम चीज़ों में उलझा रहता है। मैं तो बहुत मामूली तरीके से मेडिटेशन करता हूँ, फिर भी इससे मुझे खुद को अपने विचारों से अलग करने में मदद मिलती है। आध्यात्मिक जीवन की राह बनाएँ। हम लोग ऐसे इंसान नहीं हैं जिसका कोई आध्यात्मिक अनुभव हो। हमारे जो भी अनुभव हैं कमोबेश वही हैं जो दूसरे इंसानों के हैं। समय समय पर हमें कुछ ऐसा आभास होता है कि हम किसी बड़े गेम का हिस्सा हैं। उस लम्हे में हमारी सारी चुनौतियाँ, हमारे आसपास हो रही सारी चीज़ें कोई मायने नहीं रखती। उस क्षण में हमें पता चलता है कि यह सब अस्थायी है और हर चीज़ दुरुस्त हो जाएगी। अब ट्रिक यह है कि ऐसे लम्हों को बार बार लाया जाए। इसके लिए आप किसी भी आध्यात्मिक क्रिया को अपना सकते हैं। लेखक बिजनेस लीडर और सोशल एंटरप्रेन्योर हैं। उन्होंने ये किताब भी लिखी है। शल ऐसे विचारपूर्ण लेख पढ़ने सुनने के लिए वेबसाइट पर जाएँ। ऐसी कई चीज़ें हो सकती हैं जिनका हमसे सरोकार हो, पर हमारा उन पर कोई कंट्रोल न हो तो हमें उनके बारे में अपना वक्त और ऊर्जा नहीं लगानी चाहिए। खासतौर से खुद पर फोकस करना चाहिए, क्योंकि खुद की तो हम बेहतर ढंग से कंट्रोल कर ही सकते हैं, के बारे में कुछ खास नहीं कर सकता जो नफरत फैला रहे हैं, लेकिन मैं ये तो कर ही सकता हूँ कि प्रेम का संदेश फैलाऊं और अपने आसपास जो दरारें उभरी हैं उन्हें पाटने की कोशिश करूँ। मुझे ये सलाह बहुत काम की लगी। मैं बेहतर महसूस करने लगा हूँ। छोटे छोटे कामों से मुझे ऊर्जा मिलती है और धीरे धीरे करके वह दायरा बढ़ता जाता है जिस पर मैं असर डाल सकता हूँ। दो, आसपास के लोगों पर नज़र डालें। कहा जाता है कि जिन लोगों के साथ आपका अधिकांश समय बीतता है, काफ़ी हद तक आप उन जैसे बन जाते हैं। यहाँ तक कहा जाता है कि जिन पांच लोगों के साथ आपका ज़्यादा वक्त बीतता है, आप उनका मिला जुला।